गुद बॉर्निंग जी सभी को सभी का स्वागत है तो फिडियास अकेडमी के चैनल पे और यह वीडियो इस वीडियो में हम लोग जो प्रिविएस येर है ए ए एस के पी आर्टी के पेपर का उसको सॉल्व करेंगे अगर आप लोग यह चाहते हैं कि इस पेपर को आप लोग उसी जैसा कम्प्यूटर बेस टेस्ट में आने वाला है वैसा ही टेस्ट आप लोग दे करके देखें अपना स्कोर चेक करें तो सबसे पहले जाओ जो फिडियास अकेडमी के अप्लिकेशन उसे डाउनलोड करो वहाँ पे टेस सीज में आपको प्रिविएस येर का सेक्शन मिलेगा और पे एएएस का यह जो पेपर है कम्प्लीट सो नंबर के सो के सो भोष्चन वहाँ पर मिल जाएंगे टाइम लिमिट पे जैसे टाम लिमिट वहाँ पे पेपर में आपको मिलने वाला है वैसलें जैसे टाइम लिमिट यहाँ परम जैना आपको Чेक करो सॉल्iveness करन वहां पे complete paper दे लो वो करने के बाद फिर जो गलतियां हो वो यहां पे आके वीडियो में चेक कर ले ओके सेकंड तिंग अगर वैसे चाहते हो कि आफलाइन में PDF मिल जाएं तो मैंने देखा कि कई लोग वो पैसे भी चार्ज कर रहे थे आप लोग को कोई पैसा देने की जुरूत नहीं है जो तरे भी पेपर हुए है AWS के आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन करो वहां से आपको बिल्कुल free of cost मिल जाएगा तो मर्जी आपकी solve करके देख लो इस पे अगर solve कर लिया है तो ये वीडियो आपके लिए है जो भी तुमने गलती की है जहां पे तुमारा time ज्यादा लगा है वो सारी अपनी कम पकड़ो क्योंकि test series का फाइदा तभी होता है जो हमारी कमिया हो और वो कमिया हम अपनी दूर करें चलो जल्दी से शुरू करते हैं पहला question हम इसको time limit में ही करने की कोशिश करेंगे पहला question देखते हूं कि 56 percent of y is 182 जैसा यह बोल रहा है वैसा ही लिख दो 56 percent of y अब इस percent का मतलब क्या होता है अपन में 100 of y is 182 find the value of y तो y के value कैसे आजएगी 182 upon 56 और यह 100 कहां चलाएगा multiply में चलाएगा ओके जैसा कि हमेशा होतार में पहले बोलता भी हो कि वहां पे जो calculation आएगे बिल्कुल 14 चौदतिया 42 यह कितना आ जाएगा पच्चेस सो के सो धाई सो प्लस पिछत्तर 325 तो option number c यहां पर हमारा correct हो जाएगा अब अगर approximation से करना है तो कैसे करेंगे 56 percent है बहिए 182 के लगबाग तो 6 percent ज्यादा हो रहा है ओके तो जो 50 percent होगा वो लगबाग किसके आएगा अगर यहां से approximate में अंदाजा लगा तो 50 percent किसके 160 something क्या आएगा तो जब 160 something क्या है 50 percent है तो 168 का double कितना हो जाएगा 320-322 तो वो कौन सा है यहां पर भी ऐसे भी बिना calculation solve किये भी आप answer पे आ सकते हैं चलो next question पर बढ़ते हैं next question कहता है why has to score 40 percent marks to pass भाई वाई को 40 प्रतिशत नंबर चाहिए पास होने के लिए he has 20 marks and failed by 40 marks भाई हम teacher है हमारा काम क्या है बच्चे को पास करा तो क्या करना है आपको यहां पर सबसे पहले बच्चे को पास करा हो भाई देखो पास कैसे होगा 20 marks वो लेकर क्या है बच्चा 40 marks से fail हुआ है तो इसको 40 marks दो अब यह क्या हो गया अब यह हो गया पास पास अब ध्यान दो 40% equals 60 तो 100% निकालना है निकाल लो चलो solution से पहले इसको वैसे solve करते और ली कोशिश करते हैं 40% साथ के बराबर 80% डबल 120 के बराबर अब कितना बच गया 20% बच गया जब 40% साथ तो 20% कितना तीस आधा 120 में 30 जुड़ा कितना आ गया देड़ सो option number C तुमारा क्या हो गया correct हो गया वैसे solve करना चाहो यह क्या हो जाएगा 100 by 40 cancel दो तिया दो दो ने पचास पचास तिया देड़ सो option number C correct clear है सभी को चलो भे अगला प्रश्न choose the fraction which is greatest in value among the following चलो पहली बात अगर fraction के बारे में detail में जानना चाहते हो तो एक fraction की complete बिलकुल basic से क्योंकि seat at में आया था मैंने बिलकुल basic से करा रखा है तो आप वहां पे जाके भी proper fraction कैसे होता है कौन सा बढ़ा कौन सा चोटा पूरा सीख सकते हों कोशिश करूंगा मैं उस वीडियो को जो एएएस का जो बनाएंगे प्लेलिस्ट बनाएंगे उसी में डाल दूँ आप लोग वहां से इस chapter को सीख भी सकते हो for the time being greatest पूछा है ध्यान दो इन सब में क्या है difference बराबर कितने का है एक का है तो difference जब बराबर हो तो जो सबसे बड़ा होता है वही सबसे बड़ा होता जो सबसे छोटा दिखता वही सबसे छोटा दिखता इन दे difference 4 by 9 पांच का गैप ग्यारा बटे सोला पांच का गैप तेरा बटे अठरा पांच का गैप सब में पांच का गैप है तो कौन सा हो जाएगा सबसे बड़ा इस वन विल बी ग्रेटेस तो क्लियर है सभी को और फिर से बोलूँगा समझना है तो वीडियो फ्रेक्शन की का 5 देखो कुशन में कॉंचूज कर रहा है वैसे तो नौर्मली फॉस्ट औंच से कंड देते हैं बट इस ने क्या किया सेकेंड एंड फड दूसरा और तीसरे का पहला पहले दे दिया है और फॉस्ट और सुकिन कितना है थ्री सटू 7 तो 3 इस्टू 7 फॉस्ट और सेकेंड six and five second is to third अब यहां से क्या कर लोगे first second third का ratio निकाल लोगे चलो भई निकालो जल्दी तेन चेक 18 साथ चेक 42 साथ पंजे 35 पूछा क्या है sum of three number 285 तो इनके ratio का क्या करो सी ratio में add कर लो साथ चेक 42 साथ पंजे 35 तो यहां पर क्या आ गया 95 x equals 285 x equals upon me 95 यह 3 आ गया 3 आ गया तो पूछा क्या है the third number is तो third number क्या तीन से multiply कर दो 35 एक सो पांच option number D will be correct ओके चलो अगल्या प्रश्ण यह 35 प्रश्ण पर बढ़ते हैं numbering वही रखी गई है जो उस paper में आई थी 31 से लेकर 40 तक मैच था और 86 से लेकर 100 तक मैच था मतलब question कुल आए थे 25 मैच के इस बारी भी वही आएंगे मैच को आप छोड नहीं सकते सौ में से 25 नंबर यानि 25 पॉसेंट 60 पॉसेंट क्वालिफाइंग है वही या छोड़ने की तो सोचना भी मत चलो ए मैं गौट रूपीज 130 लेज आज सिंपल इंट्रेस्ट वैन ही इनवेस्टेड इनवेस्टेड हो मच रूपीज 2000 पॉर पॉर यर अस कंपेर तो इंवेस्टिंग 225,000 पॉर सेम डूरेशन एक और चीज बता दू आपको अगर यह सोचते हो कि पेपर वहां हिंदी में भी मिलेगा तो इंफूुजन में मत रहना बच्चों क्योंकि पेपर इंगलिश में ही आएगा अब यह मत के ना किजीज़ींदी में भी इंगलिश तो हिंदी में ही आएगी वाकी और अब देखो सिंपल इंट्रेस्ट की प्रापरटी ह Bent हर साल क्या होता है वो बराबर रहता है अब 130 रुपे का अंतर आया चार साल में तो एक साल में कितने का अंतर आया चार तिया 12,30 रुपे का किसकी वजह से 2000 था यहां 250 था थाइसो रुपे की वजह से कितने रुपे का फर्क आया 34,30 रुपे का यह तुम इस थरीके से भी कर सकते हो 130 रुपे का पर थाइसो रुपे को तुम्हें वो कितने में कन्वर्ट करना पड़े गा हजार में कनवर्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर क्या है बिलकुल सेम है तो सेम होने की वज़े से यह चीज़े यहां पर ऐसी रहेंगी अब देखो यहां पर क्या हुआ दाइसो रुपे का कितना परसेंट है साडे बतिस चेक करो भैं दाइसो रुपे का 10 परसेंट आगया 25 दो परसेंट आगया 5 और 1 परसेंट कितना आगया धाई तो यह कितना हो गया 10, 12 और 1, 13 means option number B will be correct over here. I hope clear हो गया सभी को. चलो, अगले question पर बढ़ते हैं. अगला question बहुत important है. In 3 years, by compound interest, a sum becomes 900. But in 4 years by compound interest, the same sum becomes 1000. तीन साल में 900 हो जाता है, 4 साल में वो 1000 रुपए हो जाता है. अब ध्यान दो, simple interest में हम क्या करते हैं, simple interest में हर साल सेम रहता है. But अगर हमने compound interest में सौ लिया, पहले साल का ब्यास 10, अगले साल के लिए मुल्धन कितना हो जाता है? 110. अगले साल के लिए 11, तो फिर मुल्धन कितना हो जाता है? 120, तो हम, क्योंकि अगर calculation करें तब तो first आएंगे ऐसे question में, time बहुत ज्यादा लगेगा, तो हमें approximation आना चाहिए. अब कैसे करोगे वो समझो, 900 रुपे तीसरे साल के बुल्धन हो गया, 1000 रुपे हुआ है means ब्याज कितना, 100 रुपे हो गया, अब 900 का कितना percent 100, तो 10% 90, एक परसेंट 9, यानि कि 11 point something, अब देखो 11 point something है दो में, यहाँ पे एक फाइदा हो गया कि ये दोनों क्या हो गया, reject हो clear, okay, अब दूसरा हमें क्या निकालना, principle निकालना, principle के लिए हमारे पास ये दो option है, 656 और 655 देखो ये तीन साल में हुआ है, तीन साल में हुआ है, तो तीन साल में किस तरीके से होगा, अगर मैं इसको सब approximation का खेल है, calculation का खेल है, जो भी paper है, maths के लिए मरे बच्चो ध्यान को दो, मैं जो भी class होती है, सब में कहता हूँ, calculation is the key, maths सब में जमा, घटा, गुणा, भाग, यही है, वो समझ में आ जाता है, पर calculation कैसे आएगा, table याद करो, 20 तक पाड़े याद करो, square याद करो, cube याद करो, और यह जो तरीके होते हैं ना, पंडित बद्री प्रसाद हरर बोले, कभी मत करना, कभी भी नहीं, पंगु बन जाओगे, अपंगु, जब तक वो चीज नहीं आएगी दिमाग में, तब तक आप answer तक नहीं पहुचोगे, इसलिए, रटा मारो, पाड़े तो 20 तक रटा मार लो, और अगर वो भी तुम अगर मैं 700 मानूं, simple interest एक साल का 10% ही मान लेते हूं, तो 70, 70, 70 कितना हो गया, 210, और यह 210, 700 में जुड़ा कितना हो गया, 910, और यहाँ पे कितना है, 900, जो की है, ज्यादा, इसलिए ये भी क्या हो गया, reject, तो बचा कौन सा, B, तो option number B is correct, बस, इस तरीके से चलना है, time भी बचाना है हमें, और accurate भी करना, speed प्लस accuracy, यह दो चीज़े, ध्यान दे दो भई, अगर यह दो चीज़े नहीं करी, तो परिशानी होने वाली है, अब आता है ऐसा question, x equals a, y equals b, x minus y 2 and x minus plus y 4, then what will be the value of a and b, देखो, x a, y b, मतलब हमें क्या करना है, x की value निकालनी है और y की value निकालनी है, यह सिर्फ देखो, सिर्फ और सिर्फ confuse करने का, x बराबर है, अरे तो पता है, x की value निकलेगी, वही यह की value होगी, ओके, चलो, क्या दे रखा है, x minus y, लो भई, फटा-फट से solve कर लो, 2x plus y equals 4, इनको जोड़ दो, 2x equals 6, x equals 3, जब यह 3 यह आ गया, तो 3 में से 1 गया, 2, तो y की value क्या आ गई, 1 आ गई, यह क्या था, a, यह क्या था, b, a and b, 3 and 1, option number b, correct, ओके, टिक करो, आगे बढ़ो, फटा-फट से, जल्दी से आगे बढ़ो, अगला प्रशन, अमित कवर से distance at a speed of 24 km पर आर in 6 minutes, 24 km पती घंटे की गती से, वो 6 minutes में दूरी तै करता है, if he wants to cover the same distance in 8 minutes, what should be his speed, उसकी speed कितनी होनी चाहिए, एक simple सा है, कि अगर हमें आरा, लेट जाना, time बहुत है, तो हम क्या करेंगा, अपनी speed को कम कर देगे, अगर जल्दी जाना, तो speed को बढ़ा देगे, यहां पर क्या कर रहा है, पहले 6 minutes में, अब 8 minutes में, मतलब time है, तो speed क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, तो यह वाली पहले reject हो गए, अब बची कौन सी, वो भी देख लेते हैं भाई, देखो, अब कैसे निकाले है, simple है, देखो, speed equals क्या होता है, distance upon time, distance equal speed into time, 24 into 6, हमें क्या करना एक equation, distance तो दोनों ही same है, तो यह भी same distance, और यह भी, 8 में किस speed से, distance उसे भी cover करेगा, ओके, तो क्या speed रहेगी, इसके लिए क्या, 8 यहाँ पे, 8 यह 24, 3, 6, 18, option number A is correct, ओके, थोड़ी practice करोगे, approximation देखो, two things is the key, speed and accuracy, speed कैसे आएगी, calculations, calculations कैसे आएगी, 20 तक पहाड़े से, तो 20 तक पहाड़े को याद कर लो, कटमा करियो भाई, यह नहीं कि, न, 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 पाड़े, कटमा, कोई पीछे, 17, اटे, 1164, augusta 16, 12, 85, चोरासी, 72 चोरासी, सिंपल जिसने भी जिसके पास भी 12 में मैट्स था यह कैल्कुलेशन क्या है बार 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 वहां पर आती है हमने इतनी बार करा कि तो ऐसी प्रेक्टिस करोगे न तुम लोग तो बहुत सारी चीज़े तुम्हें भी याद हो जाएगे ओके चलो आगे बढ़ते हैं राम इस थ्री टाइम्स एज ओल एज श्याम तो श्याम में अगर तीन से गुणा करोगे तब राम के बराबर आएगा यह चीज ज्यान रख दो साल पहले वो फाइव टाइम्स एज ओल्ड एज श्याम यह हमारी इक्वेशन बन गई अब क्या करना है और राम माइनस थ्री श्याम इक्वल जीरो और यहां पे आर माइनस टू एक मिनिट आर माइनस कितना जाएगा फाइव यह अगो था ना तो आर माइनस फाइव श्याम इक्वल्स यह इधरा करके प्लस का टू हो जाएगा यह एक्वेशन तुम्हें सॉल्व करनी है अब मैं आपको बता देता हूं ऑप्शन से ऑप्शन देखो बारा चौदा अठरा चौबिस ओके पहला ऑप्शन देखते हैं बारा है किसकी एज निकाल रखि प्रेजेंटेज अगर प्रेजेंटेज राम की बारा है और वो तीन गुना है श्याम का तो श्याम कितना आ गया चार आ गया दो साल पहले यह कितने का था दस का तो श्याम कितने का था दो का क्या कह रहा है टू एर्स अगो ही वाज फाइव टाइमस है फाइव टाइमस है ह हमारी equation satisfy होगी option number a क्या आ गया correct आ गया तो इससे अगर चारो option को भी तुम check कर लोगे इससे जल्दी वहाँ पर आ जाएगा calculation इसलिए कहा रहा हूँ calculation बढ़ाओ इस तक पहाड़े याद करो स्क्वेर से याद करो क्यों याद करो याद करो याद करो यह चीजे तुम्हारी speech बढ़ा देगे अगला प्रश्ण the average age group of four friend is 36 year जैसे यह दिखे total कर लिया करो what effort okay पढ़ा दिमाग में calculation चल रही है कहीं लिख लिया okay the youngest friend among them is six years what was the average age of the group at the time of the birth of the youngest friend अब यह छे साल का मतलब क्या कहा रहा छे साल पहले उनके ग्रुप का average age क्या था अब चार फ्रेंड हैं तो चारों फ्रेंड में से 6-6 माइनस यानि के कितना माइनस हो गया 24 कितना आ गया 120 अब जब वो बर्थीन हुआ तो वह भी वो फ्रेंड कैसे है तो कितने फ्रेंड थे उस समय तीन आवरेज इस क्या आ गई चालेस ऑप्शन नमबर डी इस क्रेक्ट क्लियर सभी को समझ आ रहा है चलो भई अगले प्रश्न पर आ जाते हैं अब देखो 31 से 40 उसके बाद यह 86 से 100 यह सारे के सारे जाने चलो क्वेशन नमबर 8 ए 6 देखता है थोड़े इन्होंने इजी भी दे रखे तफ टॉप्लिकेशन पर दे करके आओ वहां पर अपनी कमिया देखो फिर यहां पर उसको स्लृइए नमों कर क 뭐 क्या फारे नमल लोगिया है बिल्कुल नहीं है ठीक है तो यह मिरी महिस नमबर है इसनद अल्र वह देखो क्या है राही की दंबर कि उत दुर बताए देते प्राइम नं भू उता है जिसके एक्जयर्डए दो फैक्टर्स होते हैं ओके और one के बारे में क्या कहा जाता one is neither prime nor composite एक ना तो prime number है ना ही composite number है ठीक है तो one is not a prime number बिलकुल सही बात है one is prime number गलत बात one is composite number गलत बात two is not a prime number दो के exact factors कितने है one and two तो यह prime number है ओके which one of the following statement is true ओके not a prime number जबकि यह prime number है तो यह statement भी क्या हो गई गलत वैसे तो हमारी पहली statement ही सही थी हमें आगे आने की जुरूत नहीं थी पर मैंने आपको समझा दे चलो आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्टी what is the least common multiples of 90, 60, 75 and 35 ध्यान दो जिसके LCM निकल सकते हैं कम से कम वो तो निकालो 90 और 60 इन दोनों का 9 दोनी 18, 120, 60 या 180 तो कितना आ गया इन दोनों का क्या आ गया 180 आ गया अब हमें निकालना किसका 75, 35 और 180 का ठीक है अब ध्यान दो अगर कोई सा इन में से 180 से भाग नहीं हो रहा होगा तो वो क्या है वो हमारा LCM हो ही नहीं सकता क्लियर है बात क्योंकि चलो घड़के देख लेते हैं भाई 180 तो यह चलो इनका हम LCM निकाली लेते हैं LCM जिसे बोला वैसे ही निकाल लेते हैं 75, 35 यहां पे पांच सत्य और यह 15 पच्चे वो उसमें आई गया तो पंदरा सत्य से 105 एक मिनट करी लेते हैं भाई इसको 75, 35, 180 ठीक है थोड़ा बोर्ड है इस वज़े से दिक्कत हो जाती है कई बार यह कितना जाएगा 90 यह 45 ओके नाव तीन से 25, 35, 15, 35 अब यह पांच से जाएगा पांच पंजे पांच सत्य अब फाइव एंड सेवन अब देखो पांच पांच दो दो इनके पेर बन गे डबल जीरो हो गया तीन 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 नौ सत्य तिरे सेट ऑप्शन नमबर बी इस करेक्ट ओके थोड़ा सा प्रैक्टिस से आप ल है कि तो कई बर थोड़ा सा इसी नहीं रहता है एनिवेज बट आप लोग कॉपी पैन पर असानी से कर सकते हैं अगला प्रशन देखो प्लेस वैल्यू अब जीरो इन ध्यान दो देखो प्लेस वैल्यू जब भी निकालते हैं दिससे वन्स हैं तैंस हंड्रेड थाउजंड अगर इंटरेशनल है जो पॉइंट के बाद है वो कैसे चलता है वो चलता है टैंथ हंड्रेड थाउजंड अगर इसके बाद आएगा टैंथाउजंड ओके हंड्रेड थाउजंड इस तरीके से चलेगा तो क्या पूछा है जीरो जीरो कहां पर है यहां पर है कॉंसील जग यह इन्होंने एक S लगा करके दे रखता है, तो option number D will be correct, अगला प्रश्न, three-fourth of the number of the girls in school is equal to half the number of boys, okay, three-fourth of the number of girls in a school is equal to half the number of boys, जैसा कहा वैसा हमने कर लिया, in a school 14-20 pupils, pupils means boys and girls, how many of them are boys, ओके भई निकाल लो, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, girls upon boys का ratio, तो one upon two इधर, यह four upon three, इधर two two's are four, क्या आगया, two is two, three, how many of them are boys, तो boys कितने हैं, girls and boys, yes, two is two, three, तो boys कितने हैं, three हैं, तो कैसे निकालेंगे, 14, 20, three by five, पांस दुने दस, पांच अटे चालेश, पांच चौक बीस, तीन चौक बारा, और किसी में है नहीं, हमें आगे मल्टिप्लाई करने की जरूरत भी नहीं है, और यहां पर कर लेते, तीन अटे चौक बीस और एकपच्चिस का दो, तीन नुलीच है और दो, आठे, यह चीज़े ध्यान रखना, question देखते रहना, option भी साथ के साथ देखते रहना, जहां trick लगे, calculation में, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं, वहां पर time बचाना है, accuracy लाने है, चलो भई, अगला प्रेश्न, which of the falling is not a parallelogram, ओके, parallelogram, देखो, parallelogram क्या होता है, ओके, अगर ध्यान से देखते हैं, तो rectangle को क्या किया गया है, बीच में से दबा दिया गया है, आमने सामने की sides, parallel, and equal, ओके, यह, तो अब ध्यान दो, square, parallelogram की सारी property, follow करता है, rectangle, parallelogram की सारी property, property, rhombus, trapezium, trapezium में क्या होता है, यह, this is trapezium, इसमें आमने सामने की parallel तो होती है, बट, equal, नहीं होती, जबकि parallelogram की पहली ही property क्या है, parallel and equal, जो की नहीं है, तो here, option number four will be correct, अगला प्रेश्न, which one of the falling is smallest, मैं फिर से कहूंगा आपको fraction के उपर मैंने वीडियो बना रखी है, वो जरूर देख लेना जाकर क्योंकि complete explanation करी हुई है, मैंने उस पर, तो आपको बहुत अच्छे से समझा जाएगा, अब यहां पर, seven by seven by, यहां पर क्या है देखो, चारो साथ के हैं, मतलब चारो क्या है, बराबर, एक के नौ टुकडे, एक के दस, ओके, एक के ग्यारा, और एक के बारा, तो क्या होगा, वह जिसके ज्यादा टुकडे करेंगे, वो टुकडा क्या हो जाएगा, चोटा वो टुकड़ा क्या हो जाएगा चोटा चारों लाइने बराबर हैं पर ज्यादा टुकड़े मिन्स वो टुकड़ा चोटा कम टुकड़े मिन्स वो टुकड़ा बढ़ा तो यहाँ पे इस थेयरी से 7 by 9 will be greater अब ध्यान दो कई बार ऐसा भी आ सकता है कि वो तुम्हें डिनोमेनेटर रिक्वल करके दे दे लाइक नाइन बाइसेवन एलेवन बाइसेवन एंड ट्वल बाइस जैसे मैंने इसका ओपोजिट कर लिया तो अब इसके ओपोजिट देखो इसका ओपोजिट फिगर के माद् प्रणे ओने उने साथ ही ओने तो क्या होगा जो जितना बड़ा है उसका टुकड़ा उतना ही बड़ा होगा तो इन दिस केस 12 बाइस 7 बिल भी ग्रेटर क्लियर रहे सभी को चलो कमेंट वोक्स में मैसेज करके बताना जरूर 250 इस डिवाइद इन्ट टू पार्ट 2 इस तो 3 देन दे सेकेंड पार्ट इस ओके सिंपल सा क्विश्टन है सेकेंड पार्ट मेस् थ्री बाइव पाइव पंजापंजातिय और देष्ट मेन सोब्सक्राइब प्रसबर से चलो बहरे था इन्होंने काफी बैलेंस पेपर बनाया हुए है सेंपल भी है तफ भी है सारी ऐख और सब कोई रख और इस एड़ टो देमेरेटर एड री सब्ट्रैक्ट टॉप्राइट एक को नुमेरेटर में एड किया टीन को डिनोमेरेटर में से घटा दिया इट बिकाम्स वन एक बन जाता है तो देखो बहु चार साथ नहीं बना एक को क्या करना है इफ वन इस क्या था वन इस एड़ेड ओके दस यह भी नहीं बनेगा यह भी नहीं बनेगा पांच और एक है कितना हो गया छे और नौ में से तीन गए छे सिक्स बाइ सिक्स इज वन तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर करें फिर से मैं कहूंगा ऐसी को ऑप्शन से करो ओके बहुत यह असानी से हो जाएगा एक्वेशन मनाने की कोई जरूरत नहीं है करोगे चीजे समझ में भी आ जाएंगी चीजें क्लेर भी बढ़ते हैं अगले प नहीं है तो जो भी यह बहुत यह खतरना घए है नॉट क्योंकि नहीं होते ही ना मेरा दिमाग उसी उसमें जाता प्राइम नमबर ऑके चलो देखो आ महीं है यह दो से तीन से चलो भाई है पहले दो से तो कोई सा भी नहीं हो रहा तीन से देखो 4, 7, 10, 11, 4, 5, 6 ये 3 से divide हो रहा है prime number कौन से होते है जिसके exact 2 divisible होते है तो इन में आपका rules of divisibility ही follow होगा बस भाग देख करके देख लो ये 3 से हो रहा है इसका मतलब ये prime नहीं है नहीं है तो यही correct option है option number D is correct अगला प्रश्न दिपिका obtained 285 marks out of 500 percentage okay percentage code marks by दिपिका तो क्या है formula क्या है that which exists upon जिससे compare करना है multiply by 100 तो 285 की बात हो रही है कितने में से 500 में से इसकी गुणा हम 100 से कर देंगे पाँच पच्चे पच्चे और पाँच सत्य पैंटे सत्तावन प्रतिशत मार्क्स option number B is correct तो दिपक्या कहें कितने आए 57% मार्क्स आए थे चलो बै अगला प्रश्न राम कें रो डाउंस्ट्रीम 20 किलोमेटर इन 10 आर्स आड़ अड़ अप्स्ट्रीम 4 किलोमेटर इन 2 आर्स वाट विल बी थे स्पीड ऑफ रोइंग इन स्टिल वाटर देखो यह कोश्चन को इसने टेड़ा कर दिया अब इसी लिए हमें बेसिक जानना भी ज़रूर है नहीं तो नॉर्मली स्पीड ऑफ स्ट्रीम पूछा जाता है इसने तिकडम कर दिया ओके चलो कोई बात नहीं करते हैं आट 20 किलोमेटर इन 2 आर्स माल लिया स्पीड ओफ बोट इतना स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ओफ स्ट्रीम माल लेते हैं वाइ ओके अब डाउन स्ट्रीम जो जाएगा बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड दोनों मिक्स होएगी तो x plus y boat and stream 20 km in 2 hours तो एक घंटे में कितना 10 यह आ गई combined speed अब stream में 4 km means x minus y in 2 hours कितने आ गई 2 जोड दिया 2x equals 12 x की value क्या आ गई 6 speed of boat is 6 speed and still water 6 km पर आ यह हमार answer है अब अगर इसमें कुछ और पूछ रखा होता जैसे अगर speed of stream पूछ रखा होता तो यह 6 तो stream कितनी आ गई 4 आ गई अब चेक कर लो भे downstream गया तो 6 दूनी 12 एक मिनट 10 की speed हो गई 6 4 10 तो 10 10 कितना हो गई downstream 20 अब upstream में 6 minus 4 2 और 2 कितनी हो गई चार हमारी question वैसे भी satisfy कर रहे है clear है option number a is correct next question 8 girls and 12 boys can finish the work in 10 days while 6 girls and 8 boy can finish it in 14 days ठीक है भई काम सेम है 8 girls 12 boy 10 day में finish करते है काम को उमने finish कर दिया भई दसों मिल करके इतने दिन 6 girls and 8 boys 14 days ok same काम है हमने क्या कर दिया दोनों को equal कर दिया कितना गया है यहां से 80 girls 120 boy 84 girls 112 boys अब यहां से boys and girls का हम लोग ratio निकाल लेंगे यह इधर गया 8 boy equals 4 girls तो girls upon boy equals यह 4 इधर आ जाएगा 2 is to 1 आ गया अब यहां से हम एक बार अगर देखे हैं क्या कह रहा है find the time taken by one girl alone by one boy alone girl and boy के बीच में क्या ratio है 2 is to 1 तो 2 is to 1 का ratio देखो किसमें दिखाए दे रहा 140 280 option number b is करे यहां पर अगर ratio से देखा जाए तो यह हमारा answer आ गया अब वैसे देख लेते हैं कि कितना time उसको लगेगा find the time taken by one girl alone ओके बस यह answer आ गया अब अगर इसको वैसे basic से solve करना चाहते हो तो फिर आप यह complete value उस equation में put कर दो फिर वहां से भी आप answer निकाल सकते हैं चलो ओके बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर ओके यह question लिखा नहीं गया था तो मैंने वैसे लिखा है तो हो सकता visibility एकदम से change हो चेक कर ले रहा कहते हैं तो इसके डिजट को इंटरचेंज करने के बाद जो सम निकला है वो कितना है वन वन जीरो तो 46 और 64 वन वन जीरो ओके 48 और 84 वन वन जीरो नहीं है तो यह दोनों option हमारे क्या हो गए कट गए clear क्योंकि equation को satisfy नहीं कर रहा है if 10 is subtracted from the first number ओके तो 46 में से 10 subtract किया the new number is 10 is subtracted from the first number तो new number is जो new number है हमारा कितना है 46 था तो यह 64 है the new number is 4 more than 5 times the sum of the desert एक मिनट 46 था गलत है यानि की वल option भी क्या हो गया हमारा नहीं हुआ इसको देखते है if 10 is subtracted new number is एक मिनट the new number is 4 more than 5 times of the sum of the desert new number is एक मिनट एक मिनट लट मी सी थोड़ा से लिखने में भी हो सकता भी घड़बड हो गई हो if 10 is subtracted from the first number 10 is subtracted from the first number the new number is the new number is 4 more than 5 times of the sum of the desert in the first number new number is 4 more than 5 times of the sum of the deserts in the first number तो इसमें deserts में क्या है 4 and 6 तो इनका deserts का सम कितना आ गया 10 तो जो ये नया number है पुराने number से जो उनका जोड़ है उसके 5 गुने से 4 जादा है तो 50 प्लस 4 चाववन ये हमारी equation क्या हो गई satisfy हो गई तो option number C will be correct हो गई okay clear हो गया होगा थोड़ी language में कई बार दिक्कत हो जाते है चलो अगला प्रश्न what will be the solution of these equation AX प्लस BY A माइनस B भी हमाई A प्लस B simple है जब भी ऐसा आ जाए आंसर तो इनमें सही एक है put करके देख लो solve करने से अच्छा इनको put करो तुमारा आंसर जल्दी से आ जाए AX प्लस BY यारे कि ये कितना हो गया A प्लस 2B इक्वल A माइनस B होई नहीं सकता ओके इसी तरीके से 2A माइनस B अब 2A माइनस B इक्वल A माइनस B भी नहीं कर सकते माइनस 2A ये भी नहीं होगा AX A BY A माइनस B देखो यहां पर A माइनस B इक्वल A माइनस B जैसे ही मैंने यहां पर 1 put किया और यहां पर माइनस 1 put किया तो A इंटू 1 A B इंटू माइनस 1 माइनस B ये किसके बराबर है A माइनस B के तो option number 4 के आ गया हमारा correct होगा हमें दूसरे equation को चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है वैसे हम यहां पर चेक कर लेते हैं आंसर हमारा सेम ही आएगा तो B इंटू X तो ये 1 हो गया माइनस A इंटू Y यानिकिए माइनस 1 तो ये B माइनस माइनस प्लस A A प्लस B A प्लस B A प्लस B इक्वल है तो option number D will be correct next question and this is the last question also 5 years ago A was thrice as old as B 5 साल पहले अब इन में से किसी भी option को इले करके चलो ऐसे question बढ़ी असानी से रिकल जाएगे what is the present age of A ध्यान रख को कि ये तुम्हें present age दिया गया है 5 साल पहले A was thrice as old as B तो ये 5 साल पहले ये 15 तो B कितना हो गया 5 हो गया 10 years later A shall be twice as old as B 10 years later अब 10 years later इसमें ये इस से present age से 10 years later तो ये कितने का हो गया 30 का ये present age पे 10 पे और ये 20 पे क्या ये twice है ये option हमारा क्या हो गया reject हो गया इसको चेक करो 5 years ago अगर ये 45 तो B कितना 15 present में 50 और 20 10 साल बाद ये 60 ये 30 twice है जो इसने कहा twice as old as B ओके तो मेरे ख्याल से आपको ये जो भी मैट्स के गोश्शन थे ये clear हो गया होंगे बहुत अच्छे से अब इनको आप सभी जहां पर time लगा है जहां पर अपनी कमिया देखो और उन कमियों को दूर करो मैं फिर से कहूंगा पेपर अगर ये कर भी लिया चलो देख भी लिया बाकी बहुत सारे हैं वहां पर अपना score जरूर चेक करो PDF format में पहले खुद से चेक करके देखो कितना score कर रहे हो केतना अपनी उकात पता करो कहां पर हो तुम लोग उकात कैसे पता लगेगी टेस्ट देने से टेस्ट कहां पर देना है पर्स विडियास अगेडमी के अप्लिकेशन डाउनलोड कर लो टेस्ट सीरीज में जाओ वहां पर प्रिव एस से एक्षन में जाओ वहां पर देखो जल्दी कर लो लिंक संडे तक एक्टिव है उसके बाद दूसरा टेस्ट जलेगा तो यह लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा तो इसमें जल्दी से चेक करो अपना score वो पता नहीं कई पैसे वो वहाँ पे बोल रहे हैं वो pdf भी उन लोगों ने खुझ से नहीं बना रखी same paper था paper को as it is उन लोगों ने pdf format में तयार कर दिया उसके वो लोग बच्चों से पैसे चार्ज कर रहे हैं this is not a good thing तो बच्चों मेरी request है आप सब भी से share करो इस पीडिएप को जितना शेयर कर सकते हो शेयर करो ताकि किसी को पैसे दे करके खरीदने की जरूरत ना पड़े थैंक यू अब्रिवन वाट बेस्ट यू वाल जाहिन जावारत